और आज चौथा नवरात्रा है, बस हम उसकी पूजा करने जा रहे हैं। तो चलिए पूजा करते हैं साथ में मिलके। जय। आओ मैया जी भोग लगाओ मैया जी, मेरा भोग करो स्वीकार माँ, मेरी उच्चियाँ पहाड़ा वालिए। हेलो एवरीवन, indian aroma kitchen में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हैप्पी नवरात्रा टू you. आज फोर्थ नवरात्रा है और आज का नवरात्रा जो है माँ कूष्मांडा को हम अर्पित करते हैं। कहा जाता है कि इस सृष्टि की रचयिता जो हैं वो माँ कूष्मांडा ही हैं, क्योंकि जब चारों तरफ अंधकार फैला हुआ था और सृष्टि की रचना नहीं हुई थी तो माँ अपने रूप में आई और उन्होंने अपने तेज और अपने प्रताप से सृष्टि की रचना की। इसलिए कहा जाता है कि माँ कूष्मांडा की जब पूजा करते हैं तो वो हमारे दुख, दरिद्र और हमारी दीर्घ आयु में हमारे को सहायता करती हैं, हमारे को आशीर्वाद प्रदान करती हैं। और इन माँ से हमारे को ये शिक्षा मिलती है इस व्रत से कि माँ, ये जो माँ है ना, इनको शक्ति का रूप माना गया है, इनको पॉजिटिविटी का रूप माना गया है, इनको खुशियों का स्वरूप माना गया है। तो माँ, मेरा तो ये मानना है कि आज का जो व्रत है उससे हमारे को क्या सीखना चाहिए कि हमारे अंदर जितनी भी अंधकार है, मतलब नेगेटिविटी है, उसको हमें हटा देना चाहिए। और जैसे माँ की पूजा हम करते हैं, माँ ने सारे चारों तरफ सृष्टि को जग जगमग किया हुआ है, उसी तरीके से हम अपने मन में पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी लाएं और अपने आसपास की दुनिया को जगमगा दें। तो चलिए फिर अब किचन में चलते हैं। आज का ज्ञान इतना ही और चल के देखते हैं किचन में आज हम क्या बढ़िया सी रेसिपी बनाते हैं व्रत की। तो चलिए मेरे साथ indian aroma kitchen में। तो यहाँ आप मुझे देखकर समझ ही गए होंगे कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ। हाँ, मैं shakarkandi का ही कुछ बनाने जा रही हूँ और मैं बनाने जा रही हूँ shakarkandi ke kebab, जो व्रत में हम खाएंगे और हमें बहुत मज़ा आने वाला है। ये रेसिपी बहुत इजी है। इसके लिए मैंने shakarkandi मेरी बड़ी थी, उसको मैंने दो हिस्सों में डिवाइड किया और बस स्टीम दे दी एक कुकर के अंदर, बस एक स्टीम दी और बस ये मेरा बन के तैयार हो गया। मैंने चेक कर लिया, थोड़ा सा इसके अंदर चाकू डालकर देखा, बहुत ईजिली अंदर जा रहा था। और ये सारा ऐसा सामान है जो हमारे को झटपट घर के अंदर मिल जाता है और हम फटाफट जब भी व्रत में हमें भूख लगे या वैसे भी हम इस रेसिपी को आराम से बना सकते हैं। तो ये देखिए मैं इसको यहाँ पर घिस रही हूँ। घिसने से क्या होता है कि हमारी जो shakarkandi है वो बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाएगी, एक साथ रहेगी, इसमें बहुत जो होते हैं ना चंक्स नहीं रहेंगे, वही हमें चाहिए। kebab मतलब जो बिल्कुल माउथ मेल्टिंग हो, तो ये बिल्कुल माउथ मेल्टिंग बनने वाले हैं। और इसके अंदर मैंने डाल दी है थोड़ी सी काली मिर्च, अपने हिसाब से आप डालें। तो मैंने एक चम्मच के करीब भर के काली मिर्च डाल दिया है। और उसके बाद मैं आपको इसके अंदर डाल दूँगी अदरक, एक से डेढ़ इंच का जो मेरे पास टुकड़ा था अदरक का, वो मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, वो मैं इसके अंदर डालने जा रही हूँ। और ये मैंने डाल दिया है। और ऊपर से अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी थोड़ी सी हरी मिर्चें। हरी मिर्चें तीन से चार आप डाल सकते हैं, या आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी डालना चाहें।
मेरे को थोड़ा सा चटपटा पसंद है तो मैंने तीन हरी मिर्चें जो थी वो ले ली थी और बस उनको डाल दिया है। अब हम डाल रहे हैं इसके अंदर थोड़ा सा नमक। आप, मैंने सेंधा नमक डाला है क्योंकि मैं व्रत का बना रही हूँ, आप चाहें तो नॉर्मल नमक के साथ भी बना सकते हैं इसको। और अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर हरा धनिया, ये मैंने डाल दिया हरा धनिया, जी खोल कर डालिए, इससे फ्लेवर्स बहुत अच्छे आते हैं। और मैं इसके अंदर डाल रही हूँ kuttu का आटा, तो आप kuttu का आटा ले लें, चाहे आपके पास singhara का आटा हो तो आप वो ले लें, क्योंकि मेनली क्या होता है इसको बाइंड होना है। या फिर आप rajgir का आटा बहुत ईजीली मिल जाता है वहाँ इंडिया में, तो आप वो ले सकते हैं। आ, या फिर आप जो samak ke chawal हैं उसका भी आटा बनाकर इसमें डाल सकते हैं। और ये थोड़ा सा मैंने इसमें lemon juice डाल दिया, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है lemon juice डालने से इसके अंदर। और बस इसका हम एक डो बना लेंगे और इसको इक्वल पार्ट में बांट, इसको तोड़ के। और अब देखिए मैं इसके जो पोर्शंस कर लिए थे मैंने, और मैं इसको kebab बना रही हूँ। तो मैंने क्या किया, दोनों हाथों में इसको रोल किया और रोल करके ऊपर वाली पाम से इसको मैंने प्रेस कर दिया। और देखिए कितने परफेक्ट मेरे kebab एक साइज़ के बन के तैयार हो गए। और ये देखिए सबसे बेस्ट पार्ट इसका क्या है कि बहुत कम ऑयल के अंदर जो है ये आपके बड़े परफेक्ट और कुरकुरे करारे मज़ेदार बन के तैयार हो जाते हैं। मैं भी आपको दिखाती हूँ, आपने देखा होगा मैंने एक डेढ़ टेबल सिर्फ टेबल स्पून उसके अंदर जो है ऑयल डाला था और ये कितने बढ़िया बन के तैयार हो गए हैं, कितने गोल्डन फ्राई हो रहे हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं ना। तो बस ये हमारे फटाफट बड़े मज़ेदार बन के तैयार हो जाते हैं। और बस इसको फिर हम क्या करेंगे, एक एब्जॉर्बेंट पेपर के ऊपर इसको निकाल लेंगे। तो मैं आपसे थोड़ा सा शेयर कर लेती हूँ कि जो हमारी sweet potato होती है ना, बहुत हेल्दी और न्यूट्रिशियस होती है। ये जो है बहुत अच्छी सोर्स है विटामिन्स की और मिनरल्स की, और इसी वजह से हमारी जो स्किन है उसके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। साथ में जो हमारी गट हेल्थ होती है ना, उसको भी बहुत प्रमोट करती है, हमारे ब्रेन फंक्शन को प्रमोट करती है और बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव माना गया है इसको पोटैटो का। ये मिसकंसेप्शन है कि इसको खाने से हम मोटे होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें इतने फाइबर्स होते हैं कि ये हमारी बॉडी को बहुत फिट रखती है। तो हमारे को इसको ज़रूर ज़रूर अपनी डाइट में जो है फॉलो कर इसको रखना चाहिए और इसको ज़रूर हमारे को एक दिन में एक बार तो इसको खाना ही चाहिए। तो चलिए अब तो ये मैंने थोड़ी सी ये चीज़ मुझे पता थी तो मैंने आपके साथ शेयर की। तो हमारे ये kebab बन के बहुत बढ़िया तैयार हो गए हैं और इसको आप चाहें तो आ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। आप चाहें व्रत वाली चटनी के साथ खाइए, आप चाहें खीरे के रायते के साथ खाइए। ये इतना फिलिंग और इतना मज़ेदार होता है ना कि बस आपको खाकर मज़ा आ जाएगा। तो इतनी बढ़िया रेसिपी है, एक बार इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस को मेरे साथ शेयर कीजिए। और अगर मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी कीजिए और bell icon दबाना ना भूलें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, बाय बाय।